वेलकम टो लियाइस तो अगत है आप सभी लोगों का प्रेलिम बूश्टर निउस डिसकेशन में आज है 19 अगस्त 2021 तो आज ये देख लेते हैं कि ऐसे कौन सी important articles हैं जो आज हम cover करने वाले हैं हमारा first article financial inclusion index के बारे में है RBI ने अभी हाल ही में अपना पहला composite financial inclusion index जारी किया है इसके पहले कि हम आगे बढ़ें आप financial inclusion का मतलब समझ लीजी financial inclusion का सामा निभासा में मतलब ये होता है कि जो भी individuals हैं यानि कि हम और आप चाहे वो society के किसी भी strata में रहते हूं और जो institutions हैं उनको financial services की equal और easy access हो insurance की services आ जाएंगी और भी कई सारी services आ जाएंगी सामा निभासा में कहूं तो सभी लोगों के पास bank का account हो वो उसमें से transactions वगएरा कर सकते हों और एगर वो insurance वगएरा लेना चाहते हो तो ले सकते हो आसानी से ले सकते हो अगर ये सभी के लिए उपलब्द है तो हम कहेंगे कि financial inclusion बढ़िया है अगर नहीं है तो कहेंगे कि खराब है तो ये तो मतलब हुआ financial inclusion का इस index को release किया है RBI ने उद्देश यह है कि पूरे भारत में financial inclusion किस बहतर तक या किस तर तक हुआ है इसकी जानकारी कठ्ठा की जाए इसमें देखिए टीन ब्राड पैरामेटर है पहला तो access किसकी access financial services की access उसका weightage 35% है usage financial services का usage 45% इसका weightage है और quality financial services जो दी जा रही है उनकी quality कैसी है तो जो keyword है financial inclusion में that is financial services इसके अत्रिक देखिए इन सभी dimensions में कई सारे indicators होंगे 97 indicators पर evaluation किया जाएगा अब जो evaluation होगा उसके basis पर बाते समझते हैं इसमें एक बहुत unique feature है that is quality of financial inclusion जो financial inclusion हो रहा है यानि कि जो financial services दी जा रही है उनकी quality कैसी है इससे हमें ये पता चलेगा कि लोग financial literacy रखते हैं कि नहीं उनको various services के बादे में जानकारी है कि नहीं consumer protection कैसा है कहीं inequality तो नहीं है मतलब आपको percentage में दिख रहा है कि हाँ 80% आवादी financial inclusion अवेल कर चुकी है लेकिन वो 80% जो upper stata में है केबल वही है lower stata में ये penetrate होई नहीं पा रहा तो ये भी आपको देखना पड़ेगा services के deficiency तो नहीं है कहीं इन सभी चीजों को evaluate किया जाएगा जो score होगा वो 0 से 100 के बीच में दिया जाएगा 0 का मतलब है complete financial exclusion मतलब financial services नहीं मिल रही 100 मिल गया तो financial inclusion complete इसे देखे हर साल जुलाई में publish किया जाएगा base year कोई भी नहीं होगा हाँ evaluation करने के लिए आपको कोई साल लेना है तो ले लीजे बाकि यह सच कोई base year इसका नहीं होगा अभी क्या निकल किया आया है देखे मार्च 2021 तक का data cover किया गया यह पता चला कि various parameters पर financial inclusion 53.9% है यह population की बात में नहीं कर रहा हूँ उसका percentage नहीं देख रहे हैं rather हम देख रहे हैं यह जो unit score है यह 53.9 out of 100 यह various parameters पर है मतलब इसका अगर आप comparison मार्च 2017 से करेंगे तब यह 43.4 आपको मिलेगा numbers में 46.1% के जो indices हैं या जो parameters हैं वो अभी भी financially excluded हैं यह हमें इस पूरे evaluation में पता चल रहा है सरकार जबकि कई तरीके की initiative इस समन में ले रही है फिर भी यहाँ पर लिखे 2015 में एक प्रशन था index पर है यह index पर अगरा पर UPSC प्रशन पूछती है बहुत सारे पूछे गए हैं लगवग हर साली वो एक पूछ लेते हैं तो आप तयार रखिए cost benefit निकलता है इसका consumer price index number for industrial worker यानि की CPI IW कौन निकालता है या आप से पूछा जा रहा है सही जवाब है C यानि की labor bureau that is the correct answer हमारा next article United Nations World Geo Special Information Congress के बारे में है इसके पहले कि हम आगे बढ़ें आप Geo Special का मतलब समझ लीजिए जैसे geography होती है उसमें various important locations होती है suppose करिए कि ये एक monument है तो इसकी Geo Special Information ये होगी कि ये किस location पर based है Special का मतलब यहाँ पर space यानि की location related होता है अब Geo Special Information जो होती है that can be kind of data ये data geographical coordinates के according हो सकता है like इतने latitude और इतने longitude पर ये monument located है तो ये इसकी Geo Special Information हो दिए इस संबंध में देखिए अभी एक Congress जो कि दूसरी Congress है वो इंडिया में 2022 में आयोजित की जाने वाली है that's why it was in news तो Global Geo Special Information Community जो है वो काफी eager है राइट नाओ जो Second United Nations World Geo Special Information Congress होना है इसे इंडिया organize करेगा अक्टूबर 2022 में अधिके organize इसे mainly किया जाता है United Nations Committee of Expert on Global Geo Special Information Management के दवरा short में इसे UN GGIM बोलते हैं हर चार साल में एक बार इसे organize करवाने के जिम्मेदारी इनके उपर होती है लेकिन अभी ये कहा organize करवाएंगे क्या किसी island पर organize करवा देंगे क्या तो कोई नो कोई host country तो होती है जो overall organize करवाने के जिम्मेदारी लेती है इसके पहले जिम्मेदारी चाइना ने ले थी 2018 में 2022 में ये जिम्मेदारी इंडिया के पास है उद्धेश ये है कि international level पे हम collaboration enhance करें जो भी member states है या relevant stakeholders है कि हम various important जो locations हैं उनकी geospatial information बढ़ियां से collect करें और उसे manage करें जो geospatial information होती है वो integrate होती है hardware, software या data के form में जिसे capture, manage, analyze और display किया जाता है various form में जिसके पास geographically referenced information होती है इसकी first summit होई थी 2018 जो second summit है वो हैदराबाद में 2022 में होने वाली है थीम होगी towards geo enabling the global village यहाँ पर बात कर रहे है United Nations Committee on Expert on Global Geospatial Information Management के बारे में जिसके उपर यह पूरी जिम्मेदारी है actually में इस body को या इस committee को establish किया गया था 2011 में ECOSOC के द्वारा ECOSOC का full form है United Nations Economic and Social Council leading role यह play करते हैं एजंडा तयार करते हैं कि कैसे Geo Special Information का एरिया और बढ़ियां से develop हो और global challenges को हम इसका इस्तिमाल करके handle करें जो committee है उसमें government के experts भी होते हैं इसके international organizations के भी experts होते हैं यह कम से कम एक बार meeting ज़रूर करते हैं साल में और अपनी report सीधे ecosystem को swamp देते हैं हमारा next article एक नई algae की species के बारे में है botanist का एक समूँ जो कि Central University और पंजाब से विलॉंग करता था भटिंडा उन्होंने एक algal species को discover किया है अंडवान निकोबर आईलेंड से यह बहुत ही bright green algae है जो एक umbrella ये mushroom की तरह दिखता है यहाँ पर देखिए इमेज में 20 से 40 mm इसका size मिजर किया गया है इस नई algal species को एक imaginary sea mermaid के उपर नाम दिया गया है aceta bularia gel kanya काई जल kanya इसमें आपको दिख रहा होगा ये वो sea mermaid हैं कुछ ऐसी resemble करती है और उन्ही के नाम पे इस algae को नाम दे दिया गया है characteristic की बात करें तो देखिए इसमें आपको एक gigantic बहुत बढ़ा cell मिलता है एक nucleus के साथ ये nucleus एक resort structure तयार करता है resort structure actually में plants या fungus में root की तरह structure होता है जो उसे किसी चटान बगएरा पे पकड़ बनाने में help करता है इसकी मदद से ही ये algae जो shallow rocks होती है उन पर अपनी पकड़ बनाता है ये बहुत तेजी से बढ़ते हैं high regenerative होते है highly regenerative होते है ठीक है देखे ये जो various species news में आती है इन पर UPS से प्रशन पूछा करती है 2016 में प्रड़्ण से प्रशन पूछा गया था बनाना प्लांड की एक species जिसकी height लगबग 11 meters के आसपास होती है orange color का fruit pulp होता है ये कहां discover किया गया है और इसका सही जवाब था ए अंडमान आयले ठीक है तो ऐसे प्रशन पूछे जाते है ये species भी अंडमान में मिली है तो आपको पता होना चाहिए ये से प्रशन पूछे जा सकते हैं आपसे you must be prepared for that हमरा next article महराजा रंजीस सिंग जी के बारे में है ये पहले ruler थे सिख एंपायर के महराजा रंजीस सिंग जी की एक ब्रोंज की जो प्रतिमा है उसे अभी पाकिस्तान में खंडित कर दिया गया है वेंडिलाइस कर दिया गया है जिस पर इंडिया ने आपत्ती भी जताई है हमरा subject matter जो होगा that will be related to महराजा रंजीस सिंग क्योंकि ये मुद्दा तो चलिए पाकिस्तान से associated है news में आया आप जानते रहे है बट प्रशन यहां से नहीं आएगा प्रशन महराजा रंजीस सिंग जी से आ सकता है इनका जन्वत 13 नॉंबर 1780 में हुआ था गुजरान वाला में जो वर्तमान में पाकिस्तान में है देखे पंजाब में एक ऐसा समय था जब पूरा पंजाब 12 मिस्ल में डिवाइट था ये मिस्ल छोटे छोटे प्रांथ हुआ करते थे जिसमें एक चीफटेन या सरदार उसे रूल करते थे रंजीस सिंग जब प्रॉमिनेंट हुए तो उन्होंने बाकी जो बॉरिंग मिस्ल थे उनको जीत लिया और एक युनिफाइट सिक एमपायर तयार किया जब उन्होंने 1799 में लाहॉर को कंकर कर लिया जीत लिया तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ यहाँ पे जब महराजा रंजीस सिंग जी ने बाकी के मिस्लों को जीत लिया तो आप ये बताइए कि वो खुद किस मिस्ल से बिलॉंग करते थे उस मिस्ल का नाम आपको जी कॉमेंट बाक्स में बताइएगा इंपोर्टेंट है सम्टाइम्स पूछा जाता है देखे इन्हें लाना पंजाब की नाम से पुकरा जाता है या सेरे पंजाब बिकाज इन्होंने अफगान इन्वेडर्स को लाहौर में बुरी तरीके से पचाड़ा और ये उनकी कैपिटल बनी रही उनकी मृत्यूता इनके जनरल थे हरी सिंग नालवा उन्होंने फोर्ट आफ जमरुद बनाया था जो कि खैबर पास के बिलकुल मुहाने पे था जिसकी मदद से जो कि खैबर पास वो रास्ता था जहां से फॉरेंड इन्वेडर्स अटैक करते थे खैबर पास वर्तमान में आपको पाकिस्ताउन और अफगानिस्तान के बॉडर्डर पे मिलेगा उस समय ये माराजय रंजीस्तिंग का एरिया हुआ करता था उनकी मृत्यू के समय वो एक मात्र सौवरें लीडर थे जो इंडिया में बचे थे पाकिस्ताब नहीं इस्ट इंडिया कंपनी के सामने घुटने टेक दिये थे उन्होंने एक बहुत बड़ी संख्यात में जो सिना थी उसको तयार कर रखा था similarly European Officers को निप्त किया जाता था उनकी ट्रेनिंग के लिए एक French General थे Jean, Franquist, Allard उनको जिम्मेदारी दी गई थी कि वो आर्मी को modernize करे रंजीस सिंग जी जो थे वो एक Trans Regional Empire तयार कर चुके थे जिसमें कई सारे स्टेट्स आते थे उसमें मुगर प्रोविंस का जो लाहौर मुलतान था इसके लामा काबूल का कुछ हिस्सा और लगभा पूरा पिसावर रंजीस सिंग जी के लद्दक का था वहीं आप North East में जाएंगे तो खैबर पास तक इनका empire फैला हुआ था और पंजनाद साउथ में मिलेगा इनके रेजीम के दुरान इनका जो पूरा empire था वो छे नदियों का empire था जिसमें पाँच तो tributaries हैं इसके अलावा इंडस की और शठी इंडस खुद है महराजा रंजीस सिंग जी एक secular ruler थे उनकी सेना में या उनके दरबार में हिंदू और मुस्लिम सभी powerful positions में रहा करते थे हर्विंदर साहिब को उन्हों नहीं जो अमरिस सर में है golden temple में convert किया उसे gold से cover करके तो ये सारी बाते महराजा रंजीक सिंगी के बारे में हमारा next article Startup Women Entrepreneur Award 2021 के बारे में है इस award को भी सरकार ने announce किया है पैलली अमरित महसौस्त्री सक्ती innovation challenge भी launch किया गया अवार्ड की बात करें तो इसे Minister of Electronics and IT नहीं NASCOM और UN Women के साथ मिल कर setup किया है वो देश यह है कि महिलाओं में entrepreneurial जो spirit है उसे cultivate किया जाए वो next generation वाली जो महिलाएं हैं उनके लिए role model बन सकें उन्हें guide कर सकें और उनके अंदर भी ये skill या ये spirit जगा सकें आमरित महसौस्त्री सक्ती innovation challenge की बात करें तो माई जीओ वी जो ministry of electronics and information tech के तहर काम करता है उसने UN women के साथ मिलकर ये challenge तयार किया है वो देश से नारी से शक्ती करन है women entrepreneur को support करना है promote करना है ताकि वो start-ups तयार कर सकें women safety और importance related benefit ये होगा कि देखे जो भी ये challenge जीत रही है पांच winners को पांच लाख रुपए का इनाम दिया जा रहा है ताकि वो अपना जो skill है या जो उनका idea है उसे develop करके market में पहुचा सकें और implement कर सकें एक award और है news में आया है तो देख लेते है ministry of commerce and industry ने दिया है national intellectual property award 2020 इस award को office of controller general of patent design and trademark के द्वरा दिया गया है जो कि department of promotion of industry and internal trade के दहत काम करता है under ministry of commerce and industry award के नाम से इस पस्ट है कोई भी ऐसा ये award जो है वो उन top achievers को दिया जाता है वो individual हो सकते हैं institution हो सकते हैं organization हो सकते हैं किनोंने intellectual property के ecosystem को बहतर करने में अपना contribution दिया है देख लेते हैं financial inclusion index निती आयुजारी करता है गलत है RBI करता है ये दूसरा वाला सही है तीसरा भी सही है चौथा महौत सोफ सी सकती innovation challenge ये ministry of foment and child development का नहीं है मैं ती का है तो ये भी गलत हो किया session की पेडिया फोन यायास के telegram channel पे मिलेगी link description box में है आज के session में बस इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद